हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सब स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम आपकी नाइन्थ क्लास की गणित की वर्कशीट नंबर सत्तर करने वाले हैं, जो कि सत्रह जनवरी के लिए आई है। इसमें हम सर्कल चैप्टर को बेटा कंटिन्यू करेंगे। इसमें हम पढ़ेंगे रिक्वायर्ड प्रीवियस नॉलेज। हम जानते हैं understanding of segment and quadrilateral. हम क्वाड्रिलेटरल सेगमेंट के बारे में पहले से ही जानते हैं। कहते हैं we can identify quadrilateral A B C D and quadrilateral M N O P. हमें ये A B C D quadrilateral दिखाई दे रहा है और एम एन ओ पी भी दिखाई दे रहा है। The given figure we can see that the three vertices M N O of quadrilateral M N O P are lie on the circle. ये जो चार वर्टिस हैं एम एन ओ, ये सर्कल पर लाई कर रही हैं, but vertex P is on interior part of circle, मगर पी जो है वो सर्कल के इंटीरियर पार्ट पर है। All the four vertices of quadrilateral A B C D are lie on the circle. कहता है जबकि ए बी सी डी की सभी वर्टिस कहाँ लाई कर रही हैं? सर्कल पर लाई कर रही हैं। एक quadrilateral A B C D is called cyclic. A B C D जो क्वाड्रिलेटरल कहलाएगा ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहलाएगा। If all the four vertices of it lie on the circle. यदि किसी क्वाड्रिलेटरल की चारों वर्टिसेस सर्कल पर लाई करती हैं तो वो आपका साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहलाता है। ठीक है, इसकी प्रॉपर्टी हम आज पढ़ेंगे। तो देखिए क्या कहता है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में आगे, कहता है draw a circle on the paper. Paper पे वो सर्कल ड्रॉ कीजिए and make a cyclic quadrilateral A B C D in it, और उसके ऊपर एक क्वाड्रिलेटरल बना देंगे A B C D cyclic. Cut all four angle with the help of scissor. Scissor की हेल्प से जो चारों एंगल को हम काट लेंगे। Join angle A and C, कहता है ए और सी को जोड़िए और बी और डी को जोड़िए। तो हम क्या पाते हैं, यू फाइंड ए और सी का जोड़ आप पाएंगे 180 डिग्री होगा, बी और डी का जोड़ भी कितना होगा, 180 डिग्री होगा। Therefore the sum of either part of opposite angle of cyclic quadrilateral is 180। इस तरह से हम कह सकते हैं कि किसी भी चक्रीय चतुर्भुज यानी कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री ही होता है। In quadrilateral P Q R S, एक और हमने क्वाड्रिलेटरल लिया पी क्यू आर एस बना दिया, पी और आर काट लेंगे, एस और क्यू काट लेंगे, तो पी और आर का सम भी कितना बैठेगा 180, क्यू और एस का सम भी बैठेगा कितना 180, क्योंकि ये opposite angle of cyclic quadrilateral है। इस और अगर, अगर अपोजिट एंगल का सम 180 है तो इसका मतलब पी क्यू आर एस क्या है जी, आपका साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। Yes it is cyclic because sum of a pair of opposite angle of quadrilateral is 180, क्योंकि अपोजिट एंगल का सम अगर 180 है तो समझ लो वो क्या है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है।
या कोई साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो उसके अपोजिट एंगल का सम कितना होगा, 180 होगा। ठीक, आगे देखते हैं। कहता है लेट्स प्रैक्टिस फ्यू प्रॉब्लम। कुछ प्रॉब्लम उन्होंने दे रखी हैं, उनके ऊपर हमको प्रैक्टिस करनी है। तो देखिए A B C D is a cyclic quadrilateral whose diagonal intersect at point E. Diagonal E पर काट रहे हैं एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अंदर डी बी सी 70 डिग्री है। डी बी सी आपको दिखाई दे रहा है, ये 70 डिग्री दे रखा है आपको। बी ए सी आपका 30 डिग्री दे रखा है, ये बी ए सी आपका है 30 डिग्री, ठीक है। बी सी डी आपको एंगल निकालना है, तो बड़ा आसान है। देखिए हम ये जानते हैं कि जो डी बी सी है और जो डी ए सी है वो angle in the same segment है, तो ये 70 है तो ये भी कितना हो जाएगा आपका 70 हो जाएगा, तो और ये पूरा कितना हो जाएगा 100, और अपोजिट एंगल का सम कितना दिखा देंगे 180। अगर ये 100 है तो ये कितना होगा आपका 80 डिग्री होगा। ठीक है, तो देखते हैं किस तरह से किया गया है। तो कहता है बी ए सी बराबर B D C, B A C बराबर है बी डी सी के। इस तरह से भी कर सकते हैं कि बी ए सी बराबर किसके, बी डी सी के, ये 30 हो जाएगा। ठीक है जी, बी डी सी 30 हो गया क्योंकि angle in the same segment बराबर होते हैं। <clears throat> अब इस ट्रायंगल को ले लेंगे, ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180 होता है। ये 30 है, ये 70 है, तो ये कितना होगा, जाहिर सी बात है 80 होगा। ठीक है, B D C, C B D, B C D बराबर 180, sum of interior angle of triangle is 180। 30 70 100 हो गया, 100 उठा के इधर लिया, माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा 80 डिग्री। बी सी डी कितना आएगा आपका 80 डिग्री आएगा। यही हमने दूसरे तरीके से भी किया। ठीक है, आगे दूसरा क्या कहता है ये दूसरी, in the given figure P Q R S, P Q R S आपको गिवन फिगर है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बता रखा है, the side P S is extended to A, P S को हमने ए तक बढ़ा दिया है। ठीक है, फाइंड ए एस आर, कहता है ए एस आर एंगल को आपको फाइंड करना है, जबकि पी क्यू आर दे रखा है आपको कितना 80 डिग्री, पी क्यू आर आपको दिखाई दे रहा है 80 डिग्री। तो पी क्यू आर जो है वो एंगल बराबर होगा किसके, इन दोनों एंगल का सम कितना होगा जी 180 होगा। इसको कुछ नाम दे दिया पी क्यू आर और पी एस आर, 180 होगा, sum of opposite angle of cyclic quadrilateral. P Q R 80 है तो पी एस आर कितना आ गया आपका 100 आ गया। ये एंगल जब 100 आ गया तो ये एक ही लाइन के ऊपर बने हुए हैं, एक ही लाइन के ऊपर जो एंगल बने होते हैं उनका सम कितना होता है 180, ये 100 है तो ये कितना हो जाएगा आपका 80 हो जाएगा। ठीक है जी, पी एस आर 100 है, ए एस आर और P S R linear pair है।
ये सौ है, सौ उठा के तो लेंगे, माइनस हो जाएगा तो कितना जाएगा आपका? एट्टी डिग्री आपका ए एस आर आ जाएगा। आगे देखिए आप कुछ ट्राई your self करने के लिए कहा है उसने, कुछ क्वेश्चन दिए हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं हम। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है आपसे, कहता है कि in the given figure A B C D, आपको एक फिगर दे रखी है ए बी सी डी, ये है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है जिसके अंदर ए सी और बी डी क्या है आपके डायगोनल है। कहता है बी डी सी ये एंगल आपको दिया है पचपन डिग्री, और कहता है B A C, B A C ये एंगल आपको दिया है पैंतालीस डिग्री। कहता है बी सी डी आप फाइंड कीजिए, बी सी डी ये एंगल आपको क्या करना है जी, फाइंड करना है। तो देखिए जिस तरह से हमने एग्जाम्पल दिया था उसी तरह से हम इसको कर देंगे। डी बी सी हमें दे रखा पचपन, बी ए सी आपको दे रखा पैंतालीस, बी सी डी आपको ये ज्ञात करना है। ठीक है, तो कर दीजिए उसी तरह से ये वाला एंगल कर लीजिए पहले। ये एंगल कितना होगा, angle B D C plus में angle B A C, sorry बराबर है, equal angle B A C, equal होगा एंगल किसके, बी ए सी के। क्यों होगा, क्योंकि angle in the same same segment, angle in the segment. ठीक है जी, तो बी डी सी हमको ज्ञात करना है, बी ए सी हमारा कितना दे रखा हमको पैंतालीस डिग्री। इस तरह से हमारा का बी डी सी पता चल गया पैंतालीस डिग्री। ठीक है, क्योंकि बी से शुरू है दोनों और सी पर ख़त्म है। ये हो गया angle in the same segment, ये हो गया। अब त्रिभुज बी सी डी में, इन ट्रायंगल बी सी डी, हम जानते हैं तीनों एंगल का सम कितना होता है ट्रायंगल के, वन एट्टी होता है। ठीक है जी, तो बी सी डी हमको दिखाई दे रहा है साफ साफ, यही है बी सी डी ट्रायंगल। ठीक है, तीनों एंगल का सम कितना होगा, वन एट्टी होगा, तो कितना लिख देंगे, forty five, fifty five plus में फोर्टी फाइव प्लस में B C D is equal to one eighty. क्या लिख देंगे, sum of interior angle of triangle. ये फोर्टी फाइव और हंड्रेड कितने, फोर्टी फाइव और फिफ्टी फाइव हो गया आपका हंड्रेड डिग्री। बी सी डी हमको ज्ञात करना है, फाइंड करना है, is equal to one eighty है। तो बी सी डी यही रहेगा आपका, एंगल एंगल एक तरफ, वन एट्टी माइनस का हंड्रेड, वन एट्टी माइनस हंड्रेड कितना हो जाएगा आपका, एट्टी डिग्री रह जाएगा। एंगल बी सी डी आपका कितना हो गया आपके पास, एट्टी डिग्री। तो इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है जी। कहता है दूसरे क्वेश्चन में कहा गया कि P Q R S cyclic quadrilateral, जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है। क्यू दे रखा आपको सिक्सटी फाइव डिग्री, क्यू और आर दे रखा आपको सिक्सटी फाइव डिग्री, दोनों ही सिक्सटी फाइव सिक्सटी फाइव हैं। ठीक है, पी और एस आपको निकालना है। तो देखिए आगे कैसे होगा ये। देखिए आपको उसने ये भी कितना दिया है, 65 दिया है, ठीक है, कितना है ये आपका 65 डिग्री है। ओके, तो किस तरह से हम इसको करेंगे, हम जानते हैं कि opposite angle of cyclic quadrilateral, sum of opposite angle of cyclic quadrilateral is 180, ठीक है। ये तो हम कह सकते हैं कि पी और आर का सम कितना होगा, 180 होगा। Angle P plus angle R is equal to कितना होगा, 180 होगा। पी और आर का सम कितना होगा आपका, 180 डिग्री होगा। क्या लिख देंगे, sum of opposite angle of cyclic quadrilateral, ठीक है। पी आपको दे रख निकालना है, फाइंड करना है, और आर आपको मालूम है कितना, 65 डिग्री। 65 डिग्री उधर ले जाएंगे आप, काय का हो गया आपका, माइनस का हो गया आपका 65 डिग्री। तो कितने बचे आपके, ये आपका बच्चा 511, 115 डिग्री आपके पास आ गया पी। इसी तरह से आप क्या निकाल देंगे, एस निकाल देंगे, क्योंकि क्यू और एस का सम भी कितना होगा, 180 डिग्री होगा। Angle Q plus angle S is equal to होगा 180 डिग्री। कारण क्या लिख देंगे, sum of opposite angle of cyclic quadrilateral. Q दे रखा है हमको 65 डिग्री, एस हमको नहीं पता, इज इक्वल टू में 180, ठीक है। संख्या संख्या एक तरफ ले आएंगे, एस एंगल रह जाएगा हमारे पास इधर, angle S is equal to कितना हो गया, 180 डिग्री माइनस का 65 डिग्री, माइनस कर देंगे, यहाँ पर भी कितना जाएगा, 115 डिग्री। इस तरह से बेटा आपकी वर्कशीट कंप्लीट होगी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।